सब्सक्राइब किजिए TechMindWord चैनल को और सबसे पहले लेटेस्ट वीडियो देखने के लिए क्लिक किजिए इस वेल आइकन पर WhatsApp ग्रूप एड्मिन्स के लिए एक नया फीचर लेकर आया है इस फीचर के दुआरा WhatsApp ग्रूप के एड्मिन को पावर दी गई है इस वीडियो में हम इस नई फीचर के बारे में सीखेंगे Hello friends मैं हूँ उमेश सेनी और आप देख रहे हैं TechMindWord WhatsApp में एक नई फीचर को टेस्ट किया जा रहा है इस फीचर का नाम है Dismiss as Admin अगर आप किसी WhatsApp ग्रूप के एड्मिन हैं तो आप बागी Admin को उनकी Admin Position से हटा सकते हैं उन्हें Admin की Position से Demote कर सकते हैं गुरूप के Admin के पास दूसरे Admin को बिना गुरूप से हटाए Admin के Position से हटाने की सुभीदा दी गई है इस फीचर में वह व्यक्ति केवल Admin की Position से हटेगा जबकि वह गुरूप का सदस्य बना रहेगा चली सीख लेते हैं इसे कैसे करेंगे ये मेरा एक WhatsApp गुरूप है इसे मैंने Open कर लिया है अब यहां 3 dots के उपर क्लिक कर लेंगे यहां menu में आपको Group Info का Option मिल जाएगा इस पर क्लिक कर लेंगे तो ये देखिए Group Info खुल गया है अब स्क्रोल करके नीचे आए यहां पर आप देख सकते हैं मेरे इस Group में मुझे मिलाकर 5 लोगों का Group है मैं Group Admin हूँ और मेरे अलावा 2 लोग और Group Admin है चलिए मैं इस Group Admin के उपर क्लिक कर लेता हूँ ये देखिए एक मैनू खुल गया है यहां पर एक नए फीचर है Dismiss As Admin इसका मतलब है कि आप इस व्यक्ति को अपने Group Admin की Position से Dismiss कर सकते हैं यानि Demote कर सकते हैं, हटा सकते हैं चलिए मैं Dismiss As Admin पर क्लिक कर देता हूँ अब अगर आप देखेंगे तो यहां पर दो लोग ही Group Admin बचे हैं तो आपने देखा मैंने बहुत ही असानी से अपने Group के एक Admin को हटा दिया है पहले अगर किसी यूजर को WhatsApp Group के Admin से हटाना होता था तो पहले उसे Group से Remove करना परता था तो वह व्यक्तिक Group से ही बाहर हो जाता था उसके बाद उसे दोवारा Group में आम लोगों की तरह ही एड करना परता था लेकिन अभी ऐसा नहीं है जैसे कि आप देख सकते हैं जिस व्यक्ति को हमने Group Admin की Position से हटाया है वो अभी भी इस Group का Member है अब चलिए एक दूसरी Group में चलते हैं यह हम दूसरी Group में आ गए हैं अब यहां 3 dots पर क्लिक करके Group Info पर क्लिक कर लेंगे अब यहां पर आप ध्यान देंगे तो मैं इस Group का Admin नहीं हूँ दूसरा अभ्यक्ति Group Admin है अब मैं इस Group Admin के उपर क्लिक करता हूँ तो मुझे Dismiss As Admin का Option नहीं मिलता है इसका मतलब यह है कि अगर आप किसी Group Admin को हटाना चाते हैं तो आपको खुद उस Group का Admin होना जरूरी है तभी आप उस Group के Admin को हटा सकते हैं अभी इस Feature को WhatsApp के Vita Version पर ही इस Feature को यूज कर सकते हैं WhatsApp Vita Tester कैसे बनते हैं इसके उपर मैंने पहले एक वीडियो बनाया है उस वीडियो का लिंक डिस्क्रिप्सिन में दे दिया है इस वीडियो को देखकर आप WhatsApp Vita Tester बन सकते हैं इस वीडियो में बस इतना ही दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज लाइक, सेयर, कमेंट जरू करिएगा और साथी साथ हमाँ चैनल को सस्क्राइब करना मत भूलिएगा थैंक यू फॉर वाचिंग दिस बिजिए